नमस्कार दोस्तों, मैं रुपेश कुमार और आप देख रहे हैं हमारा इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिकल चैनल बोल बुलबुल। दोस्तों, आज का वीडियो में मैं फिर से आपके लिए वीएफडी के बारे में एक ट्रबल शूटिंग वीडियो लेके आया हूं। पूरा प्रैक्टिकल वीडियो है दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। जैसा वीएफडी का ट्रबल शूटिंग के बारे में मैंने ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो बना चुका हूं, यानी वीएफडी में क्या क्या फॉल्ट आते हैं, वीएफडी ओवर करंट में ट्रिप हो रहा है तो आप कैसे उसको ठीक करेंगे, वीएफडी डीसी ओवर वोल्टेज में ट्रिप हो रहा है तो आप उसको कैसे ठीक करेंगे, ट्रबल शूटिंग प्रोसीजर क्या है, क्या करने से आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, मैंने डिटेल में समझाया हुआ हूं दोस्तों। अगर आप हमारा प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा वहां पे, नहीं तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में वीएफडी का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। तो जैसा कि आप जानते हैं, मोटर का स्पीड को वैरी करने के लिए वीएफडी यूज किया जाता है और वीएफडी पैनल में आप ऐसा दो मीटर देखे होंगे, एक एक करंट देखने के लिए, दूसरा वाला है स्पीड इंडिकेशन देखने के लिए। तो पैनल में दो मीटर है और Control Room में भी हम लोग सेम टू सेम मोटर का स्पीड एंड मोटर का करंट को देख सकते हैं। पैनल से फीडबैक जाता है डीसीएस पैनल में, फिर वहां से हम लोग Control Room का कंप्यूटर का स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि मोटर कितना एम्पियर ले रहा है और कितना स्पीड में चल रहा है। तो मान लीजिए आपका Control Room में आप मोटर का स्पीड या करंट आपको नहीं दिखाई दे रहा है, या मान लीजिए मोटर 10 एम्पियर ले रहा है लेकिन Control Room में 5 एम्पियर शो कर रहा है या 0 एम्पियर शो कर रहा है, और सेम टू सेम मोटर का स्पीड 50% में मोटर चल रहा है लेकिन Control Room में 0 स्पीड दिखा रहा है या 20% स्पीड दिखा रहा है, तो उस समय आप कैसे उसको ट्रबल शूटिंग करेंगे। तो दोस्तों, मोटर का स्पीड देखने के लिए वीएफडी पैनल में transducer लगाया जाता है, यानी स्पीड देखने के लिए एक transducer और करंट देखने के लिए और एक transducer लगाया जाता है, लेकिन दोनों transducer सेम टाइप का रहते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, दो transducer है, एक है स्पीड का जो कि आरपीएम लिखा हुआ है, दूसरा वाला है करंट का। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको डाउट करना है कि transducer खराब हो सकता है, तो transducer को कैसे चेक करेंगे। तो transducer का दोस्तों इनपुट एंड आउटपुट रहता है। तो वीएफडी का यहाँ पे जो transducer है दोस्तों, उसका इनपुट 0 टू 10 वोल्ट डीसी है और उसका आउटपुट है 4 टू मिली एम्पियर। हमेशा जो सिग्नल जाता है दोस्तों transducer का आउटपुट में, वो हमेशा 4 टू 20 मिली एम्पियर में उसका सिग्नल जाता है। तो सबसे पहले आपको आउटपुट 4 टू 20 एम्पियर को मेजर करना है। अभी मैंने कुछ सेफ्टी प्रोसीजर फॉलो किया है, यानी मैं वीएफडी को ऑफ कर दिया हूँ, लेकिन इसका कंट्रोल अभी ऑन है। तो यहाँ पे दोस्तों वीएफडी अगर रन नहीं होगा तो हमेशा 4 मिली एम्पियर शो करना चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं मिली एम्पियर मीटर में इसको मेजर कर रहा हूँ।
तो यहाँ पे वन मिली एम्पियर शो कर रहा है, जो कि minimum four milli ampere show करना चाहिए। तो यहाँ से ये मालूम होता है दोस्तों कि जो आरपीएम वाला transducer है, ये RPM transducer खराब है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या हुआ है दोस्तों, दो आउटपुट है। तो चलिए दूसरा वाला आउटपुट का मेजर कर लेते हैं। यहाँ पे भी देखिए दोस्तों 20 मिली एम्पियर शो कर रहा है, जो कि मिनिमम 4 मिली एम्पियर शो करना चाहिए। अगर 4 मिली एम्प से कम दिखाएगा तो भी transducer खराब है, या 4 मिली एम्पियर से ज़्यादा दिखाएगा तो भी समझ लेना कि transducer खराब है। तो चलिए दोस्तों अभी करंट वाला जो transducer है उसको हम चेक कर लेते हैं। उसका आउटपुट में ये मिली एम्पियर मीटर को लगा के हम लोग मेजर करते हैं कि कितना मिली एम्पियर ले रहा है। दोस्तों मोटर का करंट को Control Room में शो करने के लिए, यानी आपका कंप्यूटर का स्क्रीन पे अगर आप उसको करंट को देखना चाहते हैं तो आपको transducer लगाना पड़ता है, यानी मोटर का सीटी के बाद आपको transducer लगाना पड़ता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये कितना मिली एम्पियर शो कर रहा है, 4.5 मिली एम्पियर शो कर रहा है transducer का आउटपुट में। तो 4 टू 5 यानी ये भी थोड़ा एरर है दोस्तों, एक्चुअली 4 मिली एम्पियर शो करना चाहिए। जो भी transducer 4 मिली एम्पियर शो करे तो समझ लेना वो 100% सही है, ये थोड़ा एरर दिखा रहा है। तो दोस्तों अभी हम चेक कर लेते हैं इनपुट साइड को, थोड़ा चेक कर लेते हैं। यानी transducer का जो इनपुट है दोस्तों यहाँ पे 0 टू 10 वोल्ट डीसी आएगा, डीसी वोल्टेज के हिसाब से आउटपुट जनरेट होगा दोस्तों। तो यहाँ पे कितना डीसी वोल्टेज दिखा रहा है दोस्तों, यहाँ पे बिल्कुल 0 वोल्ट डीसी दिखाई दे रहा है। जब भी ये ड्राइव स्टार्ट होगा, चलेगा, रन करेगा, तो उस समय उसका इनपुट में कुछ डीसी वोल्टेज आएगा, फिर उसी डीसी वोल्टेज के हिसाब से ये आउटपुट जनरेट करेगा, इन मिली एम्पियर में जनरेट करेगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमको पता चल गया जो करंट वाला जो transducer है वो बिल्कुल सही है, तो हमको रिप्लेस करना है आरपीएम वाला जो transducer उसको हमको रिप्लेस करना है। तो ये है दोस्तों एक नया transducer, बिल्कुल नया है। तो ये transducer को थोड़ा इसका नेम प्लेट को हम देख लेते हैं, आपको अच्छे से आइडिया हो जाएगा। तो transducer का कनेक्शन कैसे किया जाता है दोस्तों, सबसे पहले देख, देखिए दोस्तों 1 एंड 2 पॉइंट नीचे वाला साइड में देखिए 1 2 लिखा गया है, तो वहां पे आपको जीरो, तो वहां पे आपको 90 वोल्ट एसी से 265 एसी वोल्टेज देना है। उसके बाद दोस्तों उसका आउटपुट 1, आउटपुट 2, इनपुट भी लिखा गया है। तो इनपुट में जैसे मैंने बोला कि ये वीएफडी वाला transducer है तो 0 टू 10 वोल्ट इनपुट में डीसी दिया जाएगा और आउटपुट में हमेशा 4 टू मिली एम्पियर निकलेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अभी हमने पूरा रिप्लेस कर दिया है, जैसा कनेक्शन था सेम टू सेम कनेक्शन कर दिया है, यानी पॉजिटिव में पॉजिटिव टर्मिनल को लगाया है, नेगेटिव में नेगेटिव को लगाया है। ये हमेशा याद रखना, ये हमेशा आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, पॉजिटिव नेगेटिव आपको सेम लगाना है। अगर आप उल्टा लगा देंगे तो भी आपका Control Room में कुछ भी करंट शो नहीं करेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसको मेजर करते हैं। मेजर करने से ही पता चलेगा कि एक्चुअली ये सही है या खराब है दोस्तों।
तो मिली एम्पियर मीटर लेके ही आप लोग मेजर करेंगे, क्योंकि ये 4 टू 20 मिली एम्पियर डिलीवर करेगा। तो एक वायर पे आप ये क्लैम्प को लगा दीजिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों 3.97 मिली एम्पियर शो कर रहा है, जो कि बिल्कुल सही है दोस्तों। 3.9697 अगर शो करेगा तो बिल्कुल सही है दोस्तों। तो transducer रिप्लेस करने के बाद आपका करंट Control Room में शो करेगा। अगर Control Room में करंट शो नहीं कर रहा है तो आपको क्या चेकिंग करना है, तो आपको देखना है दोस्तों ये कौन सा वायर यूज किया गया है, यानी सिग्नल को जो ले जाता है जो केबल, वो हमेशा शील्डेड केबल होना चाहिए। अगर शील्डेड केबल यूज नहीं करेंगे तो क्या प्रॉब्लम आएगा, क्यों शील्ड केबल का इस्तेमाल किया जाता है, उसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हूं दोस्तों। अगर चाहे तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और CT transducer का कनेक्शन कैसे किया जाता है उसके बारे में भी मैं ऑलरेडी प्रैक्टिकल वीडियो बनाया हूं दोस्तों, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये सारे वीडियो को देखें, आपको सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और आप आसानी से ट्रबल शूटिंग कर पाएंगे। तो दोस्तों आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दे, हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए Industrial Electrical चैनल BOL BULBUL। मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।